नमस्कार दोस्तों, हेलो फ्रेंड्स, हमारे यूट्यूब चैनल Lakhan Mali में आप सबका बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हो, पढ़ना चाहते हो, रीट का कंप्लीट कोर्स यदि आप चाहते हो, हिंदी शिक्षण विधियाँ, संस्कृत की शिक्षण विधियाँ, संस्कृत का पूरा कंप्लीट कोर्स और शिक्षा मनोविज्ञान की कंप्लीट जानकारी, कंप्लीट नोट्स के साथ में यदि आप पढ़ना चाहते हैं, हमसे जुड़ना चाहते हैं, तो अभी सब्सक्राइब करें चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आज का हमारा खास इंपॉर्टेंट वीडियो है हिंदी शिक्षण विधि का, जो हमारा एक सीरीज चल रही है हिंदी शिक्षण विधियों में। आज हम बात करेंगे नाटक शिक्षण की विधियों की। नाटक शिक्षण की विधियों की हम आज बात करेंगे। बहुत ही खास टॉपिक है दोस्तों, हर एग्जाम में यहाँ से आपका सवाल बनता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये खास वीडियो। दोस्तों बताते हैं आपको बहुत ही खास, हम नाटक शिक्षण की विधियों की हम बात करते हैं। सबसे पहले हम नाटक के बारे में कुछ संक्षिप्त जानकारी आपको हम बता देते हैं इसमें। जैसा कि आपको पता है कि नाटक जो शब्द है वो संस्कृत की नट धातु से बना है, जिसका शाब्दिक अर्थ नाचना या नृत्य करना होता है। दोस्तों नाटक के अंदर सभी जितने भी हमारे ग्यारह रस होते हैं वो सारे के सारे इसमें समाहित होते हैं, यानी नाटक के अंदर सभी ग्यारह रस होते हैं। नाटक को ब्रह्मा जी ने पांचवा वेद भी कहा। इसके अलावा एक बहुत ही इम्पोर्टेंट जो हम बात अब बता रहे हैं नाटक से संबंधित, ये आप कई बार एग्जाम में आ चुका है, आरपीएससी ने बहुत बार इसको पूछ लिया है। नाट्याचार्य भरत मुनि के अनुसार कहा गया है कि किसी भी दशा के अनुकरण को नाटक कहते हैं, ये उन्होंने कहा था। और इसको उन्होंने संस्कृत के रूप में एक परिभाषा दी। उन्होंने उन्होंने कहा कि अवस्थानुकृतिर्नाट्यम, अवस्था के अनुसार जो अनुकरण होता है, दशा के अनुसार जो अनुकरण करते हैं वही नाटक होता है, यानी दशा के अनुकरण को नाटक कहते हैं। ये जो लाइन है बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कई बार आरपीएससी के एग्जाम में पूछी जा चुकी है दोस्तों। तो यहाँ एक कुछ बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है, तो आपको हर लाइन वो इंपॉर्टेंट हम बताएंगे जो आपके हर एग्जाम में आने की पूरी संभावना है। और इससे पहले जितनी भी एग्जाम हो चुकी हैं उनमें कई एग्जाम में वो चीज़ें आ चुकी हैं, उन सभी प्रश्नों को हम इस, इसमें शामिल कर रहे हैं।
चलिए दोस्तों
तो हम बात करते हैं हम नाटक शिक्षण के कौन-कौन से उद्देश्य होते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से बहुत बार सवाल आ चुका है और अब जो भी एग्जाम होगी उसमें भी यहाँ से सवाल बनता ही है। किस प्रकार सवाल आएगा वो भी हम बात करेंगे। देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि नाटक शिक्षण के उद्देश्य कौन-कौन से हैं। इसमें आपका सबसे पहली चीज़ यह है कि विभिन्न जीवन दर्शनों का ज्ञान होता है। बिल्कुल सही बात है, विभिन्न प्रकार के जो जीवन दर्शन है उससे हमें ज्ञान उसका हमें मिलता है, उस चीज़ से हम हमारा बोध होता है, इस चीज़ का हमें अधिगम होता है। ये ऐसे मान लो कि नाटक के विभिन्न जो कलाकारों का अलग-अलग दर्शन होता है दोस्तों, यानी अलग-अलग दृष्टिकोण होता है, अलग-अलग नजरिया उनका होता है। विद्यार्थी एक नाटक से ही अनेक प्रकार के जीवन दर्शन का ज्ञान प्राप्त कर लेता है, अनेक प्रकार के जीवन दर्शन उसमें देखता है और वैसा ही नजरिया, वैसा ही दृष्टिकोण, वैसा ही व्यवहार वो करने लगता है। तो इसलिए इससे होता है कि विभिन्न जीवन दर्शनों का ज्ञान जो है ये एक प्रकार का उद्देश्य हुआ।
इसके बाद में अगला उद्देश्य आता है भावाभिव्यक्ति। भाव अभिव्यक्ति यानी कि अपने भावों की अभिव्यक्ति कर पाना, ये एक उद्देश्य है। मतलब ये हुआ कि नाटक के अंदर शब्दों का प्रयोग जो है भाव के अनुसार किया जाता है। ये हम सब जानते हैं नाटक के अंदर, यानी कि कुछ भी आप बोल रहे हैं तो अपने भाव जो हैं, जैसे अपन के अंदर भाव हैं वो आपके बॉडी के अंदर दिखें और वो आपके व्यवहार में बाहर दिखने चाहिए। अपने भावों की अभिव्यक्ति होनी होती है। तो ऐसे कहते हैं कि शब्दों का प्रयोग भाव के अनुसार किया जाता है और नाटक के अंदर गति, यति, विराम, आरोह, अवरोह भाव के अनुकूल प्रस्तुत किए जाते हैं। मतलब विद्यार्थी नाटक के द्वारा भाव अभिव्यक्ति की कला सीखता है, अपने विचारों को अभिव्यक्त करना हर जगह, और वो भी भावों से युक्त अभिव्यक्ति करना, अपने व्यवहार में वो चीज दिखती है। उसके बाद में है स्वस्थ मनोरंजन। मनोरंजन तो नाटक से होता ही होता है, हम सब जानते हैं इस बात को, लेकिन इसमें स्वस्थ मनोरंजन होता है। नाटक के द्वारा विद्यार्थियों का मनोरंजन होता है, बिल्कुल सत्य है। नाटक विद्यार्थियों के मनोभावों को उद्वेलित करके स्वस्थ मनोरंजन प्रदान करता है, ठीक है ना। क्योंकि हम जानते हैं कि कुछ नाटक केवल मनोरंजन पर आधारित होते हैं, कुछ ज्ञानवर्धक होते हैं, कुछ हास्य नाटक होते हैं, अलग-अलग प्रकार के नाटक होते हैं, अलग-अलग प्रकार की विषय वस्तु पर आधारित होते हैं। तो ये एक उद्देश्य होता है स्वस्थ मनोरंजन करना। उसके बाद में है अनुकरणशीलता। वास्तव में अनुकरण ही नाटक है, ये बात हम पहले कर चुके हैं। तो अवस्थानुकृत नाट्यम की हमने बात की थी, तो इसमें कहा है कि वास्तव में अनुकरण ही नाटक है। विद्यार्थी कुछ कलाकारों के संवाद अनुकरण विधि के द्वारा सीख करके प्रयोग में करने लगते हैं। तो ये है अनुकरणशीलता, यानी कि उनका हम अनुकरण करते हैं, उनका अनुसरण करने लगते हैं। एक इसमें उद्देश्य होता है हितोपदेश। मतलब ये है कि नाटक का उद्देश्य ही हितोपदेश देना है, यानी हितकारी उपदेश देना, हित वाले उपदेश देना। किसी के हित में हम किस प्रकार से कुछ बता सकें, उसको उपदेश हम कैसे कर सकें, वो हित के उपदेश हम कैसे उनको बताएं, ये एक नाटक के अंदर हम एक संदेश देते हैं। तो नाटक विद्यार्थियों को हितोपदेश द्वारा शिक्षा प्रदान करता है, क्योंकि बहुत सारे नाटक हैं जो हमें एक जीवन की बहुत ही अहम और महत्वपूर्ण शिक्षा देता है। हर प्रकार के नाटकों में कोई ना कोई एक अहम एक शिक्षा छुपी रहती है, एक उपदेश छुपा रहता है। तो ये हितोपदेश हमारा उद्देश्य हो गया। अगला उद्देश्य है इसमें वैयक्तिक स्वभाव का अध्ययन। मतलब ये हुआ कि नाटक शिक्षण के द्वारा व्यक्ति के स्वभाव का ज्ञान करना और उसका अध्ययन करना सरल हो जाता है। हम उसके व्यक्तित्व के स्वभाव को, हम उसके व्यक्तित्व को, उसके स्वभाव को समझ जाते हैं, उसका ज्ञान हो जाता है और उसका अध्ययन करना सरल हो जाता है। एक और है इसमें विभिन्न परिस्थितियों का ज्ञान।
मतलब नाटक में अनेक प्रकार की परिस्थितियां बनती हैं, हम जानते हैं, अनेक अनेक प्रकार की सिचुएशन वहाँ पर आती है, अनेक प्रकार की अवस्थाएं, दशाएं, अनेक प्रकार की स्थिति वहाँ पर उत्पन्न हो की जाती है और साथ ही साथ समस्याएं तथा उनका समाधान भी होता है। तो विद्यार्थी इन सभी प्रकार की परिस्थितियों का ज्ञान प्राप्त करता है। उन परिस्थितियों से किस प्रकार उनसे निजात हमें पानी है, कैसे बाहर निकलना है, वो चीज़ भी वहाँ पर दिखाई जाती है। तो ये थे दोस्तों नाटक शिक्षण के उद्देश्य। हर लाइन से प्रश्न बनता है। आपको पता है कि आजकल जो प्रश्न आते हैं वो आपके व्यवहारिक प्रश्न आते हैं और थ्योरेटिकल जो सवाल आते हैं उसके लिए आपको थ्योरी अच्छे से समझनी होती है और थ्योरी आप अच्छे से सुनते हैं, समझते हैं। ये वीडियो आप यदि पूरा अच्छे से मन से देखते हैं तो निश्चित रूप से आपको हर एग्जाम में इससे बहुत फ़ायदा होने वाला है। तो रीट की अभी जो तैयारी कर रहे हैं आप, S TET, M P TET, किसी भी टेट की, आप किसी भी टीचर की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, आरपीएससी की कोई भी टीचर की तैयारी कर रहे हैं, उस सब के लिए आपके लिए ये इंपॉर्टेंट है। तो आप अच्छे से सुने, अपने दोस्तों को शेयर करें। अगली बात हम इसमें बताते हैं आपको नाटक शिक्षण की जो विधियां हैं वो कौन-कौन सी हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं। चलिए हम जानते हैं कि नाटक शिक्षण की कौन-कौन सी विधियां हैं जिनके माध्यम से हम नाटक जो शिक्षण है उसको हम करवाते हैं छात्रों के लिए। तो सबसे पहले इसमें आती है एक अभिनय विधि। सबसे पहले हम बात करते हैं अभिनय विधि। अब जो अभिनय विधि है उसके भी दो पार्ट हैं। एक है अभिनय विधि का पार्ट है रंगमंच अभिनय विधि और दूसरा है कक्षा अभिनय विधि। एक तो रंगमंच पर अभिनय हम करते हैं और दूसरा कक्षा के अंदर अभिनय हम करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं एक नंबर रंगमंच अभिनय विधि। ठीक है, तो रंगमंच हम सब जानते ही हैं, जिस पर हमारा जो नाटक है उसका मंचन किया जाता है, जिसको हम अभिमंचित करते हैं, वो एक जो हमारा स्थान होता है वो रंगमंच होता है। तो रंगमंच अभिनय प्रणाली में विद्यार्थियों से भूमिका करने के लिए कहा जाता है। ठीक है, यानी जो विद्यार्थी हैं हमारे, उनको भूमिका करने के लिए कहा जाता है कि उनको रोल करने के लिए कहा जाता है कि आप इसका रोल करेंगे, आप इसका रोल करेंगे, आप इसका रोल करेंगे। विद्यार्थी कलाकार की पूरी भूमिका, हाव भाव, चरित्र और स्वर का अभ्यास करता है, यानी कि सारी तैयारी वो पहले से हम करके रखते हैं और वैसा हम करते हैं जैसा वास्तव में नाटक के अंदर होता है। अलग-अलग पात्रों के हिसाब से हमें हाव भाव, उनका स्वर, उनका जैसा भी उनका व्यवहार होता है उसको हम दिखाने की पूरी कोशिश करते हैं, उसका हम अनुकरण करने की पूरी कोशिश हम करते हैं। बाद में समस्त छात्र मिलकर के पूरे नाटक को वास्तविक रंगमंच पर प्रस्तुत करते हैं। ठीक है, पूरे नाटक की तैयारी कर लेते हैं, उसके बाद में उसको मंच पर प्रस्तुत करते हैं। इस प्रणाली में बहुत अधिक खर्चा होता है। हम सब जानते हैं कि इसमें बहुत सारा खर्चा लगता है, इसमें बहुत सारी इसमें तैयारियां पहले से करनी पड़ती हैं, कॉस्ट्यूम्स की आवश्यकता पड़ती है, सारे आभूषण पोशाक जो भी होते हैं सबकी ज़रूरत पड़ती है। रंगमंच को डेकोरेट करने के लिए, रंगमंच पर बहुत सारी दृश्यों को दिखाने के लिए हमें बहुत सारी सामग्री चाहिए। तो यह प्रणाली बहुत अधिक खर्च खर्चीली होती है ये तथा यह प्रणाली बड़ी कक्षाओं में ही सफल हो सकती है। वैसे तो नाटक शिक्षण के लिए यह सर्वोत्तम प्रणाली मानी जाती है दोस्तों।
शिक्षण के सभी स्तरों पर इसका प्रयोग किया जा सकता है, ठीक है ना, सब स्तरों पर हम कर सकते हैं, चाहे वो आपका प्राथमिक स्तर है, माध्यमिक स्तर है, उच्च स्तर है, कोई भी स्तर है, हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। परंतु समय, धन और शक्ति के उपयोग की दृष्टि से यह प्रणाली पूरी तरीका से उपयोगी नहीं है, क्योंकि यहाँ पर समय बहुत ज़्यादा लगता है, धन की बहुत आवश्यकता होती है और हमें शक्ति की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, यानी बहुत हमें शक्ति लगानी पड़ती है, अपनी ताकत की हमें ज़रूरत पड़ती है। कहने का मतलब ये है कि हमें बहुत ज़्यादा इसमें अभ्यास करना पड़ता है, बहुत कुछ इसमें हमें अपनी ताकत को लगाना पड़ता है इसके अंदर। यह पूर्ण सत्र में पाठ्या पाठ्यक्रम के एक दो मतलब जो नाटक का मंचन हो, तो हो सकता है, ठीक है ना, जैसे एक दो नाटक का मंचन हो सकता है, परंतु सभी नाटकों को रंगमंच पर प्रस्तुत करना संभव नहीं हो पाता है। तो ये कुछ देखो, हमें पता है कि हर विधि में कुछ ना कुछ दोष जरूर होते हैं और कुछ गुण जरूर होते हैं। तो ये कुछ गुण भी आपको हमने बताए थे, कुछ दोष की बात भी यहाँ पर की थी। तो एक विधि हो गई रंगमंच अभिनय विधि। दूसरी विधि है कक्षा अभिनय विधि। इसको भी हम जानते हैं, कक्षा के अंदर अभिनय हम किया इसमें करते हैं। तो इस विधि के अंदर, इस प्रणाली के अंदर विद्यार्थी कलाकार के अनुसार इसमें वाचिक अभिनय करते हैं, ठीक है ना, बोल कर बोल करके अभिनय इसमें किया जाता है। अलग अलग इसमें अभिनय करके बताते हैं, जैसे रावण का अभिनय आया, राम ने क्या बोला, सीता जी ने क्या कहा, उसका अभिनय करते हैं वाचिक बोल करके। उसी प्रकार का हम कोशिश करते हैं। प्रत्येक विद्यार्थी कलाकार का संवाद याद करके वाचन पात्रों के अनुसार करते हैं, जो जो पात्र होते हैं उसी का हम उसमें रोल करते हैं। शिक्षक जो होता है वो केवल एक निदेशक के रूप में होता है, वो मार्गदर्शक के रूप में होता है। यह प्रणाली सरल और सहज और ग्राह्य होती है। इस प्रणाली में कम खर्च होता है, इसमें ज़्यादा खर्चे की आवश्यकता नहीं होती है, समय भी इसमें बहुत ज़्यादा नहीं लगता है। तो माध्यमिक स्तर पर नाटक पढ़ाने की यह सर्वश्रेष्ठ विधि मानी जाती है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ से ये जो लाइन है आपकी, यहाँ से सवाल आ चुका है दोस्तों। तो ये प्रश्न का हमने समावेश किया है कि माध्यमिक स्तर पर नाट, नाटक पढ़ाने की सर्वश्रेष्ठ विधि है, तो ये आपकी सर्वश्रेष्ठ कक्षा अभिनय विधि उत्तर इसका होगा। ये आपकी एग्जाम में आ चुकी है लाइन, तो हर लाइन से प्रश्न बन सकता है, ये आपको समझना है। तो ये हो गई हमारी कक्षा अभिनय विधि। अगली विधि की हम बात करते हैं अर्थ कथन विधि, ठीक है। अर्थ कथन विधि एकदम स्पष्ट है। इस प्रणाली में जो होता है, शिक्षक जो है स्वयं नाटक का सस्वर वाचन करके या कक्षा के एक या अधिक छात्रों से नाटक का सस्वर वाचन करा करके स्वयं उसका अर्थ बता देता है। यानी छात्र से पढ़वा दिया, खुद ने एक बार पढ़ करके बता दिया, फिर उसका अर्थ बता देते हैं, ठीक है। उसका उद्देश्य छात्रों को नाटक की कथा वस्तु का अर्थ बताना होता है, अन्य पक्षों का उसका ध्यान नहीं होता। यानी कि यहाँ पर जो मुख्य उद्देश्य होता है वो केवल उसका अर्थ बताना होता है, बाकी पक्षों का यहाँ पर कोई ज़्यादा महत्व नहीं होता है, वो सारे के सारे यहाँ पर गौण होते हैं। तो यहाँ पर कुल मिलाकर के अर्थ कथन विधि के अंदर उसका अर्थ बता दिया जाता है, स्वयं सस्वर वाचन करके, छात्रों से करवा करके, और उसको अर्थ हम बता देते हैं। अगली विधि है आदर्श नाट्य पठन विधि।
तो इसमें आदर्श नाट्य पठन विधि में है कि इस विधि के अंदर अध्यापक जो है, जो शिक्षक है, वो नाटक के जितने भी पात्र हैं उन सभी पात्रों के संवादों को उचित हाव भाव और अंग संचालन के साथ में सस्वर वाचन द्वारा कक्षा में प्रस्तुत करता है। मतलब सीधा सीधा ये हुआ कि जो शिक्षक है वो शिक्षक जितने भी पात्र हैं नाटक के अंदर, चाहे वो पांच पात्र हैं, दस पात्र हैं, उन सब का रोल स्वयं करता है। उनको बोलकर भी बताएगा, एक्टिंग करके दिखाएगा, आंगिक क्रिया करके दिखाएगा, जैसा रोल है वैसा का वैसा करने की पूरी कोशिश उसमें करता है। तो ऐसे करके उसमें पूरी की पूरी उसको एक्टिंग करके खुद को दिखानी पड़ती है इसमें। और बीच बीच में आवश्यकता अनुसार कठिन जो स्थल है उनकी व्याख्या भी कर देता है इसमें। तो नाटक शिक्षण के उद्देश्यों की दृष्टि से यह उचित प्रणाली मानी जाती है। तो इसमें ये सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है ना। अब इसमें यह कि छात्र जो है वो लगभग इसमें एक प्रकार से दर्शक के रूप में ही मान लो आप तो, लेकिन इसमें मुख्य रूप से जो टीचर है वो बहुत सक्रिय रहता है, क्योंकि वो ही इसमें सब कुछ बताता है। छात्र केवल उसको देखते हैं और वो उससे सीखते हैं सब कुछ। तो ये आपकी आदर्श नाट्य पठन विधि हो गई। अब है अपनी अगली जो विधि है वो है विश्लेषण विधि। विश्लेषण विधि में से कई बार सवाल आ चुका है, तो आपको अच्छे से इस बात को ध्यान रखना, हर लाइन को आपको समझना है। इसको विश्लेषण विधि को प्रश्नोत्तर विधि भी कहते हैं, ठीक है ना। तो ये सवाल आ चुका है भी, प्रश्नोत्तर विधि निम्न विधियों में से किसको कहा जाता है? तो विश्लेषण विधि को प्रश्नोत्तर विधि भी कहते हैं। ये नाटक शिक्षण की हम बात कर रहे हैं। यह व्याख्या विधि का ही एक परिवर्धित रूप है, उसी का एक परिवर्धित रूप है। इसमें अध्यापक छात्रों से प्रश्न पूछ करके नाटक के तत्वों की व्याख्या करता है, ठीक है ना। यानी प्रश्नों के माध्यम से प्रश्न पूछेंगे नाटक से संबंधित, और फिर क्या करेंगे, उसमें जो महत्वपूर्ण जो फैक्टर हैं, जो तत्व हैं, उनकी हम व्याख्या इसमें कर देते हैं। तो इसमें अध्यापक व्याख्या कर देता है। इस विधि का प्रयोग माध्यमिक स्तर पर भी अच्छे से हम कर सकते हैं और उच्च स्तर पर, यानी कि कुल मिलाकर के माध्यमिक और उच्च दोनों स्तरों पर इसका प्रयोग किया जा सकता है। तो ये है विश्लेषण विधि। अगली जो विधि है वो है समीक्षा विधि। इसमें आपको पता है समीक्षा होती है और समीक्षा में गुण दोष दोनों का ही इसमें महत्व होता है। दोनों के बारे में हम इसमें देखते हैं, एनालिसिस हम करते हैं उसको, क्रिटिसिज्म उसको हम करते हैं। तो यह जो समीक्षा विधि है उच्च कक्षाओं में इसका प्रयोग बहुत उपयोगी माना जाता है। इस विधि में अध्यापक प्रश्नोत्तर व्याख्या एवं कथन के माध्यम से नाटक के तत्वों की समीक्षा करता है। उसके हर तत्व, हर फैक्टर, उसके हर एक एक तथ्य जो होता है उसकी व्याख्या करता है और फिर उसके एक एक तत्व की समीक्षा वहां पर की जाती है। अब समीक्षा के अंदर आपको पता है कि गुण दोष जो है उन सब का विवेचन उसमें हो जाता है। इस विधि का प्रयोग करने से पहले छात्रों को नाटक के तत्वों का पूर्ण पूर्ण ज्ञान होना आवश्यक है। तो ये चीज़ें जो है उसकी पहले से उसको बताया जाता है, नाटक के एक एक चीज़ के बारे में उसको पहले से समझाया जाता है छात्रों को, तभी हम उसके बारे में क्या कर सकते हैं, समीक्षा कर सकते हैं। तो इसमें हर बात का उसमें विवेचन किया जाता है। तो ये है दोस्तों समीक्षा विधि। अगली जो विधि है हमारी व्याख्या विधि।
तो व्याख्या विधि में बहुत ऐसा कुछ भी नहीं है, इसमें सिंपल है एकदम, जैसे हम व्याख्या विधि का अन्य जगह प्रयोग करते हैं उसी प्रकार से यहाँ भी प्रयोग होता है इसका। उच्च स्तर पर इस विधि का प्रयोग किया जा सकता है, है ना। सर्व प्रचलित एवं सभी शिक्षण हेतु उपयोगी विधि मानी जाती है आपकी व्याख्या विधि, ठीक है। ये, ये दोनों ही लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उच्च स्तर पर इस विधि का प्रयोग किया जा सकता है और सर्व प्रचलित एवं सभी शिक्षण हेतु यह उपयोगी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है, यहाँ से सवाल कई बार आ चुका है। इस विधि में अध्यापक जो होता है वो नाटक के सभी प्रकार के तत्व हैं, जैसे कि मान लो कि कथा वस्तु है, पात्र एवं चरित्र का चित्रण है, कथा उपकथन है, भाषा शैली है, उद्देश्य है, अभिनय अभिनेयता है और देश काल एवं वातावरण है, इन आदि सब की दृष्टि से व्याख्या करता है इसके अंदर। ये बात आपको समझनी है। और इसमें क्या हो सकता है, इस विधि में छात्रों को नाटक के जितने भी तत्व होते हैं उनका विस्तृत ज्ञान होता है इसमें, परंतु नाटक शिक्षण के अन्य उद्देश्यों की प्राप्ति में यह विधि सहायक नहीं होती है। छात्रों को सक्रिय होने का अवसर इसमें नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों हम पहले ही बात कर चुके हैं कि हर विधि के कोई ना कोई गुण दोष जरूर पाए जाते हैं। तो ये थी हमारी आपकी व्याख्या विधि। अब इसमें लास्ट विधि की हम और बात करते हैं, एक है संयुक्त विधि। अब संयुक्त विधि क्या होती है वो भी हम जान लेते हैं। तो हमारी नाटक शिक्षण की संपूर्ण विधियां हो जाएंगी, आपकी पूरी कंप्लीट व्याख्या के साथ में हम इसको बता रहे हैं। आपके कोई भी प्रश्न आपका बाहर इससे होने वाला नहीं है, तो आपको अच्छे से सुनना है और समझना है। अब संयुक्त विधि क्या होती है इसकी भी हम बात करते हैं। सभी विधियों के देखो कुछ गुण दोष भी होते हैं, यानी कि कुछ दोष हैं तो कुछ गुण भी होते हैं, हर विधि में होता है, ऐसा हम पहले बता चुके हैं। तो नाटक शिक्षण को सरस, सरल और प्रभावशाली और अच्छा बनाने के लिए अध्यापक को इन सभी प्रकार की विधियों को मिला, अध्यापक जो है मिला लेता है, ठीक है। यानी कि जब उसको सारी मतलब सरस बनाना हो, बहुत रोचक और प्रभावशाली और बहुत ही एक इफेक्टिव और एक आकर्षक उसमें रूप देना होता है, तो हम क्या करते हैं, उनको अपनी आवश्यकता के हिसाब से जो टीचर होता है वो इनको सबको मिला लेता है विधियों को, ठीक है। हम उसको क्या है मिक्सिंग कर देते हैं। तो सभी विधियों के मिले जुले रूप को हम संयुक्त विधि कहते हैं। ये हमारी संयुक्त विधि होती है। सभी प्रकार की विधियों को हम आवश्यकता के हिसाब से उसमें मिला लेते हैं। उसके बाद में तत्पश्चात, जैसे कि इसमें होता क्या है, सबसे पहले इस विधि में अध्यापक को सबसे पहले स्वयं नाटक का आदर्श वाचन करना चाहिए। ये एक है कि इसको यदि इस विधि से हम काम में ले रहे तो पहले आदर्श वाचन इसमें कर देना चाहिए। उसके बाद में पात्रों की संख्या के अनुसार ही छात्रों को खड़ा करके उनसे अलग अलग पात्र के संवाद अभिनय सहित पढ़वाता है। तो जैसा पात्र है उसके हिसाब से अलग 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 खड़ा कर दिया, जैसे किसी को राम बना दिया, किसी को रावण बना दिया, किसी को सीता बना दिया, तो उससे जैसे ही रोल आया अभी राम का है तो राम वाला पात्र जो है वो बोलेगा, सीता सीता जी का है तो वो सीता वाला जो भी पात्र होगा वो बोलेगा।
ऐसे अलग अलग इसमें डिवाइडेशन कर दिया जाता है। और कक्षा अभिनय के पश्चात में छात्रों के स्तर के अनुकूल नाटक के कठिन स्थलों की व्याख्या भी वो करवाता है, ठीक है ना। तो ये इसमें होता रहता है, इसमें सारी चीज़ों की इसमें बातें आ जाती हैं सारी की सारी। इस प्रकार सभी विधियों के संयुक्त रूप का प्रयोग करके अध्यापक जो है वो अपने नाटक शिक्षण को रोचक बनाता है, उद्देश्यपूर्ण और प्रभावशाली और सरस और सरल बना सकता है। तो ये है हमारी संयुक्त विधि। तो दोस्तों हमने बात की थी आपसे नाटक शिक्षण की कौन-कौन सी विधियां होती है, नाटक शिक्षण क्या होता है, नाटक शिक्षण के उद्देश्य क्या होते हैं, हर वो प्रश्न आपको हमने यहाँ पर समावेशित किया है, उसको हमने यहाँ पर समायोजित किया है जो पहले कई बार एग्जाम में आ चुका है और आने की पूरी पूरी संभावना है। तो दोस्तों इस वीडियो को अच्छे से सुने और वीडियो अच्छा लगा तो हमें लाइक करके ज़रूर बताएं, लाइक करें इसको और कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं इसके बारे में, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करें और तब तक के लिए इसको आप अच्छे से सुने, देखें, तैयारी में आप अच्छे से इसको जुट जाएँ अच्छे से, और तब तक के लिए आप इसको अच्छे से कंप्लीट करेंगे। हम पुनः मिलेंगे आपको अगली वीडियो के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।